नमस्कार। जन सरोकार मंच के इस कार्यक्रम में मैं कैलाश मनहर कुछ कविताएँ आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ। कृपया अपनी टिप्पणियों से आलोचनात्मक, समीक्षात्मक जो भी टिप्पणियाँ आप करना चाहें, इस बारे में अवश्य अवगत कराएँ। पहली कविता है भैरव का महाक्रोध। टेढ़ा, उल्टा सीधा, आगे पीछे, नाक कान मुँह, नदी किनारे फूल में के उस महाबली जंगी जुझार ने बहुत थतेड़ा। टेढ़ा, उल्टा सीधा, आड़ा टेढ़ा, आगे पीछे, नाक कान मुँह, नदी किनारे, भरी धूल में भैरव के उस महाबली जंगी जुझार ने बहुत थक दिया। मैं क्या करता? उत्तर भी तो मेरे पास नहीं था कोई। उन बातों का रह रह कर जो बार बार वह पूछ रहा था। तेरे रहते संविधान की ऐसी दुर्गति, संविधान दिन के मौके पर सत्ता का यह नग्न नाच और न्यायालय भी डरे डरे और बिके बिके से। कविता लिखना छोड़, कविता लिखना छोड़, छीलना घास शुरू कर, या फिर तो जनता को समझा। धार लगा अपने शब्दों को, मुहावरों में अग्नि और भर मानस को जागृत कर दे। तू कविता लिखना छोड़, छीलना घास शुरू कर, या फिर तो जनता को समझा। धार लगा अपने शब्दों को, मुहावरों में अग्नि और भर मानस को जागृत कर दे। तू जनमानस को जागृत कर दे, सत्ता से टकराने का कुछ साहस भर दे। कवि है रे तू ते इतना अत्याचार, शर्म कर, अगर ज़रूरत हो तो हो तो साथ हमारा ले ले, लेकिन मत रह चुप, लेकिन मत रह चुप। जो भी कहना है खुलकर कहे, कवि है रे तू। थतेड़ा बहुत थतेड़ा भैरव के उस महाबली जंगी जुझार ने। सुबह हुए पर, सुबह हुए पर अब छोड़ा है दया दिखाते, हारा था का हारा थका थतेड़ा उसका, अपनी हालत पर विसूरता कहता हूँ मैं।
यदि भैरव के महाक्रोध से बचना है तो इस अन्यायी सत्ता का प्रतिरोध करो रे। ओ सब कवियों, ओ सब कवियों, वरना तुम भी कभी हथेड़े ही जाओगे मेरे जैसे। उस जंगी जुझार के हाथों किसी रात में। बहुत थतेड़ा। यह कविता भैरव का महाक्रोध। कविता सुना रहा हूँ मैं। कविता का शीर्षक है, वह आदमी। रास्ते पर चलते हुए झुक झुक कर कंकड़ पत्थर और कांटे हटाने की आदत थी उसे, जबकि लोग उसकी हँसी उड़ाते हर एक आते जाते को बीड़ी देते हुए उसके पास बैठकर वक्त की साजिशों पर बात करना शुरू कर देता था वह, लेकिन लोग उसे अतपागल कहा करते थे। शमशान में चिता की लकड़ियाँ तरतीब से रखना उसे ही आता था सबसे अच्छा, पर उसके फपोलों की चिंता किसी को भी नहीं थी। बाजार से गुजरती हुई लड़की पर फप्तियाँ कसने वाले शोधों को वही रोकता था कि प्राय धकिया दिया जाता था। रेत के टीले पर मिली आज लाश, मर गया वह ठंड से अकड़ कर लाचार आदमी, पर गई जैसे बस्ती में आदमियत मर गई। अब करते रहिए पता और बनाते जाइए इधर उधर की फालतू बातें कि वह भूख से मरा या किसी व्याधि से, या कि घर नहीं होने से मरा, या फिर उसके पास कंबल या आग नहीं होने से मरा कि सामाजिक उपेक्षा से। वह आदमी। सुना रहा हूँ। कविता का शीर्षक है ये सड़कें। सड़कें जैसे कि हमारी सौतेली माएँ हैं। ये सड़कें जैसे कि हमारी सौतेली माएँ हैं। हम जो नदियों के जाए, जिनसे छूट गया जन्मदात्री माओं का आंचल, सड़कों की गोद में जबरदस्ती लदे हुए हैं। हम जो नदियों के जाए, जिनसे छूट गया जन्मदात्री माओं का आंचल, सड़कों की गोद में जबरदस्ती लदे हुए हैं। भूलते हुए अपनी परंपराएँ हम तृष्णाओं के विकट पास में जकड़े हुए घसीटे जा रहे हैं लगातार किसी गहन अंधेरी गुफा के गर्त में जीवन की व्यवस्थाओं के साथ। ये सड़कें जैसे कि हमारी सौतेली माएँ हैं।
स्मृतियों में कौनते हैं नदियों के उद्गम, स्मृतियों में कौनते हैं नदियों के उद्गम, और अपने आप में बड़बड़ाते हुए कुछ निरर्थक शब्द हमारी आत्मा की चौखट पर दम तोड़ देते हैं, जब मध्यरात्रि में चौंक कर जाग पड़ते हैं। सड़कों पर फैली अस्त व्यस्त आपाधापी में, सड़कों पर फैली अस्त व्यस्त आपाधापी में हम कोई पगडंडी ढूंढना चाहते हैं और खुद को किसी ओवरब्रिज पर पाते हैं। सड़कों पर फैली अस्त व्यस्त आपाधापी में हम कोई पगडंडी ढूंढना चाहते हैं और खुद को किसी ओवरब्रिज पर पाते हैं। और कविता सुना रहा हूं मैं आपको, न कह सकने का दुख। दुख नहीं था उसे, न कह सकने का दुख, कुछ भी तो दुख नहीं था उसे, किंतु सुख कहाँ था जैसा वह चाहता था। कुछ भी तो दुख नहीं था उसे, किंतु सुख कहाँ था जैसा वह चाहता था। समय पर भोजन पानी मिल जाता था, ऋतुओं के प्रभाव शरीर पर न डाल सकने वाली व्यवस्थाएं थी। जब चाहे सोता और जागता था, कुछ भी तो दुख नहीं था उसे, किंतु सुख कहाँ था जैसा वह चाहता था। किंतु सुख कहाँ था जैसा वह चाहता था। वह बात करना चाहता था, किंतु सब इतने व्यस्त रहते थे कि किसी के पास फुर्सत नहीं थी और उसकी तमाम बातें अधूरी सुनी जाती थी। कोई भी बात पूरी न सुना पाना, कोई भी बात पूरी न सुना पाना उस समय दुख नहीं कहा जाता था। सिर्फ बात न सुना पाना भी क्या कभी दुख की श्रेणी में माना जाता है? वह डरा डरा सा रहता था अक्सर, चिंताओं से घिरा रहता था हर एक की, किंतु जिनकी चिंताओं में वह घिरा रहता था वे सब उसे ढाढ़स देते रहते थे कि वह अकारण चिंता करना छोड़ दे। इसीलिए कहा मैंने, कुछ भी तो दुख नहीं था उसे कि आखिर जो कहा जाना है वह न कह सकना भी कोई दुख है भला। और अंत में एक छोटी सी गजल लेकर आपके सामने प्रस्तुत हूं। शोषित जन का सदा पक्ष हूं, शोषित जन का सदा पक्ष हूं, सत्ता का शाश्वत विपक्ष हूं। शोषित जन का सदा पक्ष हूं, सत्ता का शाश्वत विपक्ष हूं। छुप कर वार नहीं करता मैं, लो देखो सबके समक्ष हूं। छुप कर वार नहीं करता मैं, लो देखो सबके समक्ष हूं। वंचित जिसे रखा देवों ने, वंचित जिसे रखा देवों ने, श्रम संस्कृति में ढला अक्ष हूँ। तुम क्या रोक सकोगे मुझको? तुम क्या रोक सकोगे मुझको? सच कहने में पूर्ण दक्ष हूँ। जनमन प्रांगण में हूँ निर्मित, जनमन प्रांगण में हूँ निर्मित, सभी ओर से खुला कक्ष हूँ। झेल रहा पीड़ा प्रहार जो, मैं कठोरतम लोह वक्ष हूँ। झेल रहा पीड़ा प्रहार जो, मैं कठोरतम लोह वक्ष हूँ। कल दिखूँगा तुम्हें दमकता, कल दिखूँगा तुम्हें दमकता, आज यद्यपि मैं अलक्ष्य हूँ, आज यद्यपि मैं अलक्ष्य हूँ। ये पाँच कविताएँ मैंने आपके सामने प्रस्तुत की। अपनी समीक्षात्मक, आलोचनात्मक टिप्पणियों से अवश्य अवगत कराएँ। धन्यवाद।